Hello viewers, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को ले रहे हैं जो कि है Botanical Nomenclature। उसके हम प्रिंसिपल्स, उसके रूल्स, उसको समझेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि nomenclature क्या है। Nomenclature is important in order to provide the correct name of a plant. Nomenclature एक इम्पॉर्टेंट रोल प्रोवाइड करता है प्लांट के naming में। प्लांट का एक करेक्ट नेम होना चाहिए। दुनिया में प्लांट्स को अलग-अलग लैंग्वेज में, अलग-अलग रीजन्स में अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, लेकिन उन सभी को हटाने के लिए कि दुनिया में उस प्लांट का एक सिंगल कॉमन नेम हो जिससे पूरी दुनिया में उसको पहचाना जाए, इसलिए हमें यहाँ पे nomenclature की रिक्वायरमेंट हुई। तो जो naming है प्लांट के नेम रखने की, वो उसको कोई ना कोई एजेंसी भी कंट्रोल करेगी, क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं कि नाम रखने का कोई नियम होगा ना, तो उस नियम के आधार पे, किस आधार पे उसका नाम रखा जाएगा, तो कोई एजेंसी है जो उसको रखेगी, उसका अपना एक नियम होगा। तो उसमें जो आता है International Code of Nomenclature for algae, fungi and plants, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं ICN। ठीक है, तो ICN है वो पब्लिश किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरनेशनल कोड, यानी कि एक नियमावली है प्लांट्स के नाम रखने की, उस पूरी नियमावली को हर छः साल में उसको पब्लिश किया जाता है। और उसको पब्लिश कौन करता है, उसको पब्लिश करने वाली जो एजेंसी है उसका नाम है International Association of Plant Taxonomy, यानी कि IAPT, उसको शॉर्ट में कहते हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए नया टर्म होगा जिन लोगों के लिए, जो लोग इससे पहले से जानते हैं उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपने ये टर्म जरूर सुना होगा, International Code of Botanical Nomenclature. ये ज़्यादातर सभी botany के स्टूडेंट्स ने इस नाम को सुना होगा। तो ये International Code of Botanical Nomenclature ये पुराना नाम था, अभी इस नाम को चेंज करके जो नया नाम रख दिया गया है वो कौन सा हो गया है, वो है आपका International Code of Nomenclature for algae, fungi and plants, यानी कि ICBN ही अब चेंज होकर क्या हो गया है, ICN। ठीक है, ICBN अब चेंज होकर क्या हो गया है, ICN। और जो नाम था International Code of Botanical Nomenclature, जिसको शॉर्ट में ICBN कहते थे, वो अब International Code of Nomenclature for algae, fungi and plants हो गया है। ये नाम कब चेंज हुआ, इसके लिए देखिए International Botanical Congress हर छः साल में Botanical Congress होती है, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड की जो botany की सोसाइटी है उसकी एक मीटिंग होती है जिसको हम कहते हैं International Botanical Congress. ठीक है, तो जी Melbourne में, Melbourne ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है, वहाँ 2011 में हुई थी और वहाँ जो कोड निकल कर आया था, मतलब जहाँ ये मीटिंग होगी उसी मीटिंग के नाम पर एक नई जो पब्लिकेशन निकलेगा उसको हम कहते हैं कोड। ठीक है, तो अगर जिस शहर में हुई है उसी शहर के नाम से वहाँ का कोड निकल के आता है। तो Melbourne में हुई थी तो उसको हम कहेंगे Melbourne Code. तो जो Melbourne Code था उसमें इसका नाम चेंज कर दिया गया था, ICBN से ICN में कन्वर्ट हो गया था। ठीक है, अब जो कोड होता है वो हर मीटिंग के बाद में, जैसे मैंने बताया हर मीटिंग के बाद में कोड रिवाइज होता है। और अभी जो कोड चल रहा है वो है SHENZHEN CODE. Shenzhen एक चाइना का शहर है, वहाँ पे मीटिंग हुई थी, तो उसके बाद में जो नया कोड इस समय चल रहा है वो है SHENZHEN CODE 2018 का। ये ब्लू कवर में है और यहाँ पे आप इसके कवर फोटो देख सकते हैं। ठीक है, अभी करंट में 2023 में, क्योंकि मैंने कहा ना हर छः साल में होती है, तो 2017 में मीटिंग हुई थी और 2017 के बाद में 2023 में मीटिंग होने वाली थी, लेकिन कोविड पैंडेमिक की वजह से वो मीटिंग नहीं हो पाई। वो मीटिंग ब्राज़ील में होने को थी। ठीक है, ब्राज़ील में होनी थी लेकिन वो मीटिंग नहीं हो पाई, कैंसिल हो गई कोविड की वजह से। लेकिन अभी क्या है, वो स्पेन का एक शहर है मैड्रिड, वहाँ मीटिंग होनी है और वो 2024 में होनी है। तो आफ्टर 2024 जो उस समय पे लेटेस्ट कोड आएगा 2025 में आ जाएगा, वो हमारा होगा मैड्रिड कोड। ठीक है, तो जो अगला कोड आने वाला है उसका क्या नाम होगा, मैड्रिड कोड। और अभी जो कोड चल रहा है वो है आपका SHENZHEN CODE और वो ब्लू कवर में है। तो अब हम देख लेते हैं कि इन कोड में होता क्या है। बेसिकली कोड में तीन पार्ट हैं, डिवीजन, रिकमेंडेशंस, रूल्स और उसके प्रोविजंस कोड के। ठीक है, तो इन तीनों को हम डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि प्रिंसिपल्स कौन-कौन से हैं, यानी कि उसके जो नियम हैं वो कौन-कौन से हैं। प्रिंसिपल को हिंदी में क्या कहते हैं, सिद्धांत। ठीक है, तो जो कौन-कौन से सिद्धांत हैं, तो इसमें बेसिकली सिक्स प्रिंसिपल्स हैं। तो पहला प्रिंसिपल क्या कह रहा है, the nomenclature of algae, fungi and plants is independent of zoological and prokaryotic nomenclature. यानी कि जो botany का nomenclature है ICN, वो इंडिपेंडेंट है, यानी कि बिल्कुल अलग है किससे, जूलॉजी के और प्रोकैरियोट्स के nomenclature से। ठीक है, तो पहला तो यही कह रहा है कि ये जो कोड है, जो nomenclature है botany का, वो जूलॉजी से और प्रोकैरियोट से अलग है, इसका जूलॉजी से और प्रोकैरियोट से रिलेशन नहीं है।
सेकंड प्रिंसिपल जो कह रहा है वो कह रहा है application of name of taxonomic group is determined by mean of nomenclature types. जो nomenclature टाइप होते हैं, होलो टाइप, सिन टाइप, इस टाइप के जो टाइप्स होते हैं, ठीक है, तो जो नेमिंग है टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स की वो इन्हीं टाइप्स के थ्रू ही डिटरमाइन की जाएगी, यानी कि इन्हीं से निर्धारण उसका होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट कह रहा है the nomenclature of a taxonomic group is based upon the priority of publication. अब प्रायोरिटी ऑफ पब्लिकेशन क्या होता है इसको हम थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। प्रायोरिटी ऑफ पब्लिकेशन है, सपोज एक कोई ये पर्सन है ए और एक कोई पर्सन है बी, दोनों एक ही प्लांट के ऊपर या किसी एक टॉपिक के ऊपर वो लोग अपनी रिसर्च कर रहे हैं और ए ने भी उस रिसर्च को कंप्लीट कर लिया, सपोज जुलाई 2023 में उसको कंप्लीट कर लिया, और बी ने उस रिसर्च को कंप्लीट किया अगस्त 2023 में, लेकिन इसने उस रिसर्च को पब्लिश नहीं किया, उस रिसर्च को ऐसे ही रहने दिया और इसने उस रिसर्च को सितंबर में पब्लिश किया, जबकि बी ने उसको अगस्त में कंप्लीट कर लिया था और अगस्त में ही उसको पब्लिश भी कर दिया, ठीक है। तो इनका जब मैटर कोर्ट में जाएगा दोनों लोग कहेंगे कि हाँ ये रिसर्च मेरे नाम पे होनी चाहिए, लेकिन इसने पहले कर लिया वो काम लेकिन इसने पब्लिश नहीं किया, ठीक है, और बी ने वो काम लेट किया है लेकिन उसने पब्लिश कर दिया, दोनों का काम सेम था, दोनों का रिजल्ट भी सेम था, लेकिन इसने उसको पब्लिश कर दिया, तो वो जो रिसर्च होगा वो पब्लिकेशन, प्रायोरिटी ऑफ पब्लिकेशन के बेसिस पे वो इसके नाम पर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी को कहते हैं टैक्सोनॉमिक जो ग्रुप है, ठीक है, nomenclature का, उसका जो मेन बेस्ड है वो किस पे है, प्रायोरिटी ऑफ पब्लिकेशन। पब्लिकेशन कराएँगे तभी उसको पता चलेगा कि हाँ ये nomenclature में ये ये मेजर चेंजेस हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल हमारा कह रहा है each taxonomic group with a particular circumstances, position and rank can bear only one correct name. यानी कि किसी भी कंडीशंस में, कैसी भी परिस्थितियाँ हों, कैसी भी कंडीशंस हों, उन सभी परिस्थितियों में जो प्लांट का नाम है सिर्फ एक ही करेक्ट नेम होना चाहिए, ठीक है, एक से ज़्यादा उसके करेक्ट नेम नहीं होने चाहिए। उसके सिनोनिम हो सकते हैं लेकिन एक्सेप्टेड नेम, जो करेक्ट नेम है प्लांट का और सभी टैक्सोनॉमिक ग्रुप का, वो एक सिंगल ही होगा, किसी भी कंडीशंस में एक से ज़्यादा वो नहीं हो सकते, ठीक है। तो इस वजह से हमें प्लांट का एक सिंगल नेम हमको देखने को मिलता है। ये प्रिंसिपल्स हमें फोर्थ नंबर का इस प्रिंसिपल को ये बात करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है प्रिंसिपल फाइव, वो कहता है scientific name of a taxonomic group are treated as Latin regardless of their derivatives, ठीक है। जो नाम होने चाहिए वो लैटिन में होने चाहिए, ठीक है, और उसके डेरिवेटिव्स यानी कि उसके आसपास के उससे थोड़े से उसमें मॉडिफिकेशंस के साथ में उस लैंग्वेज में होना चाहिए, साइंटिफिक लैंग्वेज में होना चाहिए सारे टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स के नाम लैटिन और उसके डेरिवेटिव्स के फॉर्म में।
और प्रिंसिपल सिक्स जो हमारा कह रहा है, the rules of nomenclature are retroactive unless expressly limited. देखिए रिट्रोएक्टिव का मतलब होता है कि वो पास्ट में जिस डेट से वो इफेक्टिव होगा रूल, ठीक है। तो जो nomenclature के रूल हैं वो सभी रिट्रोएक्टिव हैं, यानी कि जहाँ से उनको मतलब बताया गया, जब से भी वो उनका एक्टिवेशन हुआ, यानी कि जब से रूल बताए गए उसके बाद से वो रूल अप्लाई कर दिए गए, ठीक है। तो जब तक उसमें कोई चेंजेस नहीं होता वो सारे रूल अप्लाई एप्लीकेबल रहेंगे। नेक्स्ट आता है डिवीजन सेकंड। डिवीजन सेकंड्स में कौन से हैं, रूल्स हैं और कुछ रिकमेंडेशंस हैं। तो इसमें अलग-अलग चैप्टर्स हैं, उनमें अलग-अलग आर्टिकल्स हैं, टोटल कितने हैं वो उसके हिसाब से आप देख लीजिए, ठीक है। तो सब हर चैप्टर में जो बेसिक बेसिक अंदर डिटेल है वो मैं बताऊंगा। उसके अलावा वैसे टोटल में अगर जाएंगे तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपके नॉर्मल पढ़ने के लिए इतना ही बहुत सफिशिएंट होता है जो आपके ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर हो जाता है। चैप्टर वन में हम इसमें देखेंगे टैक्सा और देयर रैंक। अब टैक्सा क्या होता है, nomenclature में कोई भी टर्म हम टैक्सा के रूप में लिखते हैं, यानी कि फैमिली हो गई, जीनस हो गया, और उसके कोई भी क्लास है, कुछ कोई भी ग्रुप है, उसको हम कंप्लीटली एक सिंगुलर हम उसको कहेंगे टैक्सॉन, और जो हम उसको प्लूरल वे में लेके चलेंगे तो हम उसको कहेंगे टैक्सा। यानी कि हर रैंक, हर एक पोजीशन को हम क्या कहेंगे, टैक्सा, ठीक है। तो पहले चैप्टर में क्या बता रहा है, टैक्सा और उनकी रैंक्स बता रहा है, कौन-कौन सी रैंक्स हैं। दूसरे चैप्टर में बताएंगे स्टेटस, टाइपिफिकेशन और प्रायोरिटी ऑफ नेम्स के बारे में। ये आर्टिकल पहला वाले में वन से फाइव तक है और दूसरे वाले में आर्टिकल छः से लेकर पंद्रह तक है। इसमें हम स्टेटस की बात करेंगे, टाइपिफिकेशन, होलोटाइप, सिनटाइप, इस टाइप के टाइप्स कौन-कौन से हैं, प्रायोरिटी ऑफ नेम्स, नेम्स की जो प्रायोरिटीज हैं उनके बेसिस पे बात करेंगे, और ये छः से लेकर पंद्रह आर्टिकल तक इसमें बताया गया है। चैप्टर थ्री में जो है nomenclature of taxa according to their rank, taxa का जो nomenclature है अलग-अलग रैंक के बेसिस पे, उसमें इसको बताया गया है चैप्टर थ्री में, और ये आर्टिकल सोलह से लेकर अट्ठाईस तक इसमें दे रखा है। चैप्टर फोर में इफेक्टिव पब्लिकेशंस के बारे में बताया गया है कि इफेक्टिव पब्लिकेशंस कौन से होंगे और किस तरीके से वो इफेक्टिव होंगे। उनतीस से लेकर इकतीस तक इसमें बताया गया है। चैप्टर फाइव में वैलिड पब्लिकेशन ऑफ नेम, ठीक है, जो नेम्स होंगे वो वैलिड होने चाहिए, ठीक है, इनवैलिड नेम नहीं एक्सेप्ट किए जाएंगे। जो नेम्स अलग होंगे उनको इनवैलिड कर दिया जाएगा, उनके कुछ रूल्स होंगे, वो कैसे वैलिड होंगे और कैसे इनवैलिड होंगे वो बत्तीस से पैंतालीस तक हमें यहाँ पर बताया गया है। चैप्टर सिक्स में साइटेशंस के बारे में बताया गया है जो कि छियालीस से लेकर पचास तक है।
चैप्टर सेवन में रिजेक्शंस ऑफ नेम्स, ठीक है, जो नेम्स हैं उनको रिजेक्ट कैसे किया जाएगा कि कुछ नेम्स जो होंगे जो इनवैलिड होंगे, ठीक है, उनको रिजेक्ट किया जाएगा, तो उसके लिए 51 से लेकर 59 तक डिटेल में बताया गया है। चैप्टर एट में orthography and genders of names के बारे में बताया गया है। इसके अलावा चैप्टर एफ और एच अलग चैप्टर हैं, name of organism treated as fungi, तो जो फंजाई के लिए जो नेम है ऑर्गेनिज्म के उनको यहाँ पे बताया गया है और एच में हाइब्रिड्स को बताया गया है। यहाँ पे जो एफ टर्म है वो फंजाई के लिए यूज किया गया है और एच का मतलब हाइब्रिड है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं। तो टोटल बेसिक चैप्टर्स थे आठ, लेकिन इसमें दो चैप्टर और ऐड हो गए हैं, एफ और एच, ठीक है। नेक्स्ट जो आता है डिवीजन थर्ड, वो है provisions of governance of the code, कि जो कोड है उसके गवर्नेंस के लिए क्या-क्या प्रोविजंस चाहिए, ठीक है। तो पहले इसमें बहुत आठ प्रोविजन है टोटल। तो जो पहला प्रोविजन है general provision for the governance of code, इसमें जनरल प्रोविजंस बताए गए हैं जो कोड को गवर्न करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोविजन सेकंड, उसमें जो बताया गया है proposal to amend the code. देखिए जो भी कोड होता है उसमें अमेंडमेंट करने पड़ते हैं। अमेंडमेंट का मतलब होता है संशोधन, ठीक है। संशोधन बहुत जरूरी है, संशोधन से ही चीज़ों में सुधार होता चला जाता है। जैसे अपने यहाँ पे इंडिया में जो हमारे यहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें भी अमेंडमेंट्स होते रहते हैं, जिससे कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी कमियां हैं वो दूर होती रहें और जो भी अच्छाइयां हैं वो धीरे-धीरे उसमें इनपुट होती रहें। ऐसे ही कोई भी अगर कोड है, यहाँ पे botany का कोड है, यानी कि इसको हम botany का संविधान भी कह सकते हैं एक तरीके से, तो इसमें भी अमेंडमेंट होते रहते हैं और ये प्रोविज़न सेकंड में इसको बताया गया है। प्रोविजन तो थर्ड है, इसमें है इंस्टीट्यूशनल बोर्ड, जो भी अमेंडमेंट होंगे उसके बाद में सब, सभी जितने भी उसके मेंबर्स हैं उन सभी की वोटिंग होगी और वोटिंग के बाद ही उसको इफेक्टिव करा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रोविजन फोर्थ, इसमें nomenclature सेक्शन है, इसमें nomenclature के बारे में बताया जाएगा। प्रोविजन फाइव में है procedure and the voting of nomenclature section, ठीक है। नेक्स्ट है provision second, after an International Botanical Congress. International Botanical Congress होने के बाद में मीटिंग जब हो जाएगी उसके बाद क्या करना है वो इसमें बताया गया है। प्रोविजन सेकंड में है परमानेंट nomenclature कमेटी, ठीक है। तो जो nomenclature जो फाइनल जो चेंजेस होंगे उसके लिए कमेटी बनेगी और वो उसको पूरे को, अ, रोल अप करेगी, वो उनका वर्क होता है। प्रोविजंस एट में बताया गया है proposal to amend the code relating solely the name of organisms treated as fungi, ठीक है। तो जो fungi का है उसके लिए यहाँ पे अलग से उसमें अमेंड की बात की गई है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें बेसिक यहाँ पे प्रोविजंस देखने को मिलते हैं।
तो ये जो पब्लिकेशंस होता है, जब भी कोई अमेंडमेंट होता है या कोई कांग्रेस होती है, ठीक है, तो उसके बाद में उसको पब्लिश किया जाता है। तो यहाँ पे एक साइंटिस्ट हैं टर्लैंड एन जे, और ये उनके साथ के को वर्कर्स हैं। इन्होंने 2018 में international code of nomenclature for algae and fungi plant Shenzhen code adopted by the nineteenth International Botanical Congress Shenzhen China July 2017, ठीक है, ये इन्होंने पेपर था और इन्होंने इसको रैगनम वेजिटेबलिस जर्नल का नाम है, इसमें पब्लिश कराया 159, ठीक है, इसका नंबर है। और ये बॉटनिकल बुक एक है, उसमें ये पब्लिश हुआ है। ये इसका लिंक है, आप इसको कॉपी करके इसको डाल के देख सकते हैं तो आपको मिल जाएगा। वैसे ICN आप botany सर्च करेंगे तो भी आपको International Code of Nomenclature वहाँ से आपको देखने में मिल जाएगा। इसमें मैंने बहुत डिटेल में नहीं गया हूँ, मैंने ओवरऑल उस, उस लेवल पे बताया है जिस लेवल पे आप उसको समझ सकते हैं। बहुत डिटेल में बहुत टिपिकल हो जाता है और इसको समझने के लिए आपको बहुत थोड़ा एडवांस नॉलेज की ज़रूरत होती है और वो उसके लिए आपको एक एक कोड, एक एक टॉपिक को, एक एक आर्टिकल को डिटेल में पढ़ना पड़ेगा और इतना सारा आपके बेसिक सिलेबस में होता नहीं है, तो इसलिए उसको डिटेल में पढ़ने का उतना ज़रूरत नहीं है। अगर कहीं ज़रूरत होती है तो कुछ अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं कोड के अंदर ही, उनको डिटेल में बता दिया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you, thanks for watching.